नमस्ते बच्चो आज की पाड़ साला में हम कक्षा तीसरी विसे बालभार्ती तो बच्चो इस बालभार्ती में जितने भी कविता है हम कविता का वाचन करेंगे ठीक है हेलो बच्चो बच्चो आज मैं आप लोगों को एक प्यारी सी कहानी सुनाती हूँ ठीक है कहानी का नाम है एक ता तो बच्चो एक गाउं था उस गाउं में बहुत एक पेड़ की नीचे ना बहुत सारे कबूतर रहते थे और वो सारे कबूतर एक दूसरे के बहुत अच्छे दोस थे जैसे आप लोग अपने दोस्त के साथ बैठते हो खेलते हो खाना खाते हो पढ़ाई करते हो इसकुल में उसी प्रकार वो कबूतर भी सबी कबूतर एक साथ एक पेड़ पे रहते थे एक दूसरे के साथ दाना चुगने जाते थे आपस में खेलते थे बात करते थे इसी प्रकार उनके दिन बहुत अच्छे से जा रहे थे फिर एक दिन क्या होता है मालू में एक शिकारी अंकल उनको देखते हैं अरे यहाँ प जाल के उपर बहुत सारा दाना डाल देते हैं और कबूतर दाना खाने के लिए तो यहां से वहां उड़कर जाते हैं तो सिकारी अंकल क्या करते हैं कबूतर को पकड़ने के लिए एक जाल डाल देते हैं और जाल पर बहुत सारा दाना डाल देते हैं फिर क्या होता है कबू कबूतर उड़ कराते हैं और वो देखते हैं अरे यहां पे तो बहुत सारा खाने के लिए दाना है तो कबूतर उसे बैठ कर खाने लगते हैं देखो खा रहे हैं न कबूतर सब कबूतर खा रहे हैं फिर एक कबूतर को याद आता है कि मुझे तो घर जाना है मेरे घर में बच नहीं पाता है तो वो सब कबूतर को बताता है अरे हम लोग तो फस गए हैं अब हम उड़ेंगे कैसे अब शिकारी आएगा और वो हमें माल डालेगा अब हम क्या करें ये दिखो सारे कबूतर एकदम डर गए हैं डर के बैठ गए हैं तो इसमें से ये दिखो ये कबूतर है ना ये सबसे बड़ा कबूतर है बुड़ा कबूतर तो ये क्या बोलता है आप लोग डरो मत मैं आप लोगों को एक आइडिया बताता हूँ जब मैं तीन बोलूँगा तो हम सब लोग एक साथ उड़ेंगे तो सब लोग बोलते हैं एक साथ उड़ने से क्या होगा तो ये बुड़ा कबूतर समझाता है कि जब हम सब लोग एक साथ उड़ेंगे तो ये जाल हमारे साथ उड़ जाएगा और फिर हम दूर जाकर अपने दोस्त को बलाएंगे और हमारा दोस्त आकर हमारी मदद करेगा तो बुड़ा कबूतर सबको समझाता है कि आप लोग डरो मत जैसे मैं तीन बोलूँगा सब लोग पूरी ताकत लगाकर उड़ेंगे तो सारे कबूतर बोलते हाँ ठीक है तो ये बुड़ा कबूतर बोलता है एक, दो, तीन जैसे ही ये बुड़ा कबूतर तीन बोलता है ये देखो बच्चो सब ही कबूतर चोर से ताकत लगाकर उड़ने लगते हैं और जाल भी उनके साथ उड़ रहा है चित्र में दिखाए देरा आप लोगों को ये देखो, जाल भी उड़ गया कबूतर लोग पूरी ताकत लगाकर जाल को उड़ा कर लेके गए अब यहाँ पे देखो जैसे ही कबूतर लोगों ने जाल को उड़ाया ये जो जाल पकड़ने वाला अंकल है बहलिया वो देखते रहे गया वो तो सोचा था सारे कबूतर फज जाएंगे और सबको मैं पकड़ लूँगा लेकिन क्या होता है उल्टा हो जाता है सभी कबूतर जाल लेकर उड़ जाते हैं अब यहाँ पे देखो सारे कबूतर जाल लेकर उड़कर एक पहाड के पास आए है है ना अब पहाड के पास आगए सारे कबूतर अब देखो उसके बाद बच्चो ये जगा खाली है और फिर उसके बाद क्या है सारे पक्षी जाल में से निकल कर उड़ रहे है तो यहाँ पे क्या आएगा मालूम है बच्चो ये कबूतर लोग पहाड के पास जाल को लेके उतरते हैं तो उनका एक दोस्त है वो दोस्त कौन है चूहा ननकू चूहा तो सारे कबूतर अपने दोस्त को बलाते हैं ननकू ननकू आजाओ हमारी मदद करो तो ननकू चूहा आजाता है और चूहा के दाथ तो बहुत नोके ले रहते हैं तो चूहा क्या करता है मालूम है बच्चो अपने दाथ से जाल को काट देता है और जैसे ही चूहा जाल को काट देता है तो सारे कबूतर निकल जाते हैं और आसमान में उड़ने लगते हैं और अपने दोस्त ननकु चूहा को धन्यवाद बोलते हैं तैंक्यू आपने हमारी मदद की तो बच्चो यहाँ पे कौन सा चित्राएगा यहाँ पे चित्राएगा कि चूहा जाल को काट रहा है तो जो ननकु चुहा था वो अपने दोस्तों की मदद करता है और सारे चाल को काट देता है सारी दोस्त अपने ननकु दोस्त को धन्यवाद देते हैं थैंक्यू बोलते हैं आपको अगर कोई पैंसिल उधार देता है तो आप उसको थैंक्यू बोलते हो ना वैसे ही सारे कबुतर ननकुचुहा को थैंक्यू बोलते हैं और फिर अपने घर के लिए उड़ जाते हैं तो बच्चो इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है? इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि हमें मिलचुल कर रहना चाहिए अगर हम मिल चुल कर रहेंगे तो हमें कोई नुकसान नहीं पहुचा पाएगा एक ता में बड़ी ताकत होती है एक ता में बड़ी शक्ती होती है अगर कबुतर लोग एक नहीं होते तो कोई उड़ी नहीं पाता था शिकारी सब को मार देता था लेकिन सारे कबूतर एक साथ हो गए और सब लोग एक साथ मिलकर चोर से ताकत लगा के उड़े और जाल को लेकर उड़ गए और उनकी जान बच गई तो ये कहानी से हमें सीख मिलती है कि हमें हमेशा मिल जूल कर रहना चाहिए ठीक है बच्चो? तो बच्चो हमारी जो आज की ये कहानी है एकता वो यहीं पे समाथ होती है अगली कहानी लेकर मैं कल फिर मिलूँगी तब तक के लिए बाए बच्चो बच्चो अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए तक क्यो